Hello friends, welcome to food hub. आज मैं बताऊंगी मेथी का पराठा। ये बताऊंगी मैं टिप्स And Tricks के संग में। ये बाहर से बहुत ही Crispy बनेगा और साथ ही साथ अंदर में बहुत लेयर्स आएंगे और बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। अगर आप इस पराठे का टिफ़िन में भी डाल देते हैं तभी भी ये खाया जा सकता है, बिल्कुल भी चिड्डा नहीं होगा। मतलब ये जो होता है ना खिंचाव वाला या कड़कपन आता है, वो बिल्कुल नहीं होगा पराठे में। ये बहुत ही अच्छा बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ में मेथी का पराठा बनाना। एक बाउल में लेंगे हम आटा। मेजरमेंट के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स देख सकते हैं, उसमें मैंने सारा मेंशन किया हुआ है। यहाँ हमने एक बाउल में आटा ले लिया है और इसमें ऐड करेंगे हम अजवाइन, साथ साथ ऐड करेंगे लाल मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चुटकी हल्दी का, साथ साथ हम ऐड करेंगे जीरा। मैं ऐड करूँगी कसूरी मेथी, थोड़ा सा रब करके इसको थोड़ा सा मसल के डालें, ये ज़्यादा अच्छा फ्लेवर देगा। अब मैं ऐड कर रही हूँ धोई हुई काटी हुई मेथी, इसको ऐड कर देंगे। साथ साथ मैं यहाँ मोइन दे रही हूँ, उसको देना है आपको घी का। ये बहुत ही सॉफ्ट रखता है आपके पराठे को और बहुत ही अच्छा लगता है। अब हमें सानना जो है यहाँ आटा, गुनगुना पानी सानना है। यहाँ मैं ले रही हूँ, आप छेना का पानी ले सकते हैं या दही का जो हम हंकट बनाते हैं ना, उसका जो पानी निकलता है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट रखता है आटे को। इस तरह से आप मल लें। अगर ये ना हो तो आप चाहे तो नॉर्मल जो पानी है उससे भी गुनगुना करके आप यहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ढक के हम आटे को रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। अब यहाँ हम एक बार और मठार लेंगे आटे को 10-15 मिनट के बाद में। थोड़ा सा प्लेटफॉर्म में थोड़ा घी लगा देंगे, उसको हम मल लेंगे एक बार। आटे को रेस्ट देना बहुत ज़रूरी होता है। उससे क्या होता है, हमारे पराठे बहुत अच्छे बनते हैं, फ्लेवर सारे घुल मिल जाते हैं। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें। यहाँ अब हमने लोइयाँ काट ली है। यहाँ बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं करनी है हमें, हमें इस तरह से लोइयाँ काट लेनी है। अब एक लोई लेंगे हम, तो के बीच में हम एक बार रोल कर लेंगे और इसे हम सूखे आटा डस्ट करके थोड़ा सा हम इसे हम थोड़ा बेल लेंगे। सूखा आटा ज़्यादा हम यूज़ करते तो भी हमारे पराठे हैं ना कैसे अजीब से हो जाते हैं, तो इसका ध्यान रखना है। सूखा आटा जो हमें बहुत मिनिमम लेना है यहाँ पे, जितना आप कम लेंगे। थोड़ा सा घी लगाएंगे। अब यहाँ पे हम डस्ट करेंगे थोड़ा सा सूखा आटा। ये हमारे पराठे को लेयर देगा, क्रिस्पीनेस भी देगा। अब थोड़ा सा और लगाएंगे घी। अब फिर हम वही रिपीट करेंगे, थोड़ा सूखा आटा हम यहाँ पे स्प्रिंकल कर देंगे हल्का। अब जो सूखा आटा हमने स्टार्टिंग में जो लिया था ना, उसी से हम बेल रहे हैं। हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा सूखा आटा बिल्कुल नहीं लगाया है। सूखा आटा जितना हो कम अवॉइड करके ही आप इसमें बेलना है हमें। तो ये पराठे को Crispy करेगा और ऐसे नहीं किरकिर करता है ना कभी कभी जब सूखा आटा हम बहुत ज़्यादा लगा देते हैं तो वैसा बिल्कुल नहीं होगा। ये आप देख रहे हैं, इस तरह से आप बेल लें।
ये आप चाहे कोई भी शेप दे सकते हैं और थिकनेस हमें बहुत ज़्यादा मोटी नहीं करनी है, इस तरह से रखनी है। तवा हमेशा हमारा गर्म होना चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है अच्छा पराठा बनाने के लिए। गरम तवे पे ही हमें पराठा डालना है। एक बार हो जाए फ्लिप करके हम इसमें घी लगा देंगे। चाहे तो आप तेल से भी यहाँ पे आप ऑयलिंग कर सकते हैं पराठों की, पर घी से ज़्यादा अच्छा टेस्ट देगा, फ्लेवर ज़्यादा अच्छा देगा। बस ये आपकी चॉइस है कि किससे आप यहाँ पे आप यहाँ पे ब्रश कर रहे हैं अपने पराठे को। अब बिल्कुल सिक गया दोनों तरफ से आप देख रहे हैं। और इसे हमें मीडियम फ्लेम में ही सेकना है, इसका भी हमें ध्यान रखना है, लो या बहुत ज़्यादा हाई बिल्कुल नहीं करना है। पराठा बिल्कुल सिक के रेडी हो चुका है। ये देख रहे हैं, अचार के संग में या दही के संग में आप इसे एंजॉय कर सकते हैं, अपने नाश्ते में कर सकते हैं, अपने लंच में खा सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं या टिफ़िन में ख़ुद भी ले जा सकते हैं। ये बहुत ही परफेक्ट पराठा है और बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इंजॉय करें और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपनी नई रेसिपी के संग।